हाँ तो स्टूडेंट्स, प्रीवियस वीडियो में आपसे इंट्रोडक्शन 2.2 एक्सरसाइज की हमने बात करी थी, तो अभी हम बात कर रहे हैं उसी से रिलेटेड जो लास्ट में आपको कुछ टॉपिक्स पढ़ाए थे हमने, पूर्व प्रतिबिंब, प्रतिबिंब यानी pre image, image, domain, range, codomain, set builder form, roster form और एरो डायग्राम, है ना। तो देखिए हम एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। हमने कल ये एग्जाम्पल लिए थे 1 2 3 4 5 6 B, एक इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट यानी कार्तीय गुणन आपको लिख के दिखाया था कि हर एक एलिमेंट का दूसरे के साथ पेयर बनाना है, है ना, जोड़ा बनाना है। तो हमने कहा कि एक रिलेशन जो क्या होता है कि ए से बी में अवयव का रिलेशन होता है, यानी ये हमारे संभावित केस है जो रिलेशन हो सकता है, जो भी सेट हो उनमें ए क्रॉस बी संभावित पॉसिबिलिटी है रिलेशनों की। तो वहाँ से हमने रिलेशन को लिखा कि कोई रिलेशन जब हम लिखेंगे वो ए से बी में या बी से ए में, कैसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, जैसा क्वेश्चन की डिमांड होगी। फिर कह रहा है कि R1 relation लिया था वो y बड़ा होगा x से, x a से रिलेटेड करेगा, y b से, ठीक है। तो उसको रोस्टर फॉर्म लिखा है हमने। तो और ये हमारी सेकंड रिलेशन लिया था y equals to x plus 3, third लिया था y equals to x plus 4 और ये लिया था x greater than y। तो यहाँ हमने सब कुछ पढ़ा था। तो देखिए इसमें आपको सबसे पहले पूर्व प्रतिबिंब यानी प्री इमेज की बात करते हैं। मान ले किसी भी क्रमित युग में देखिए इमेज और प्री इमेज दोनों आपको किसी ऑर्डर पेयर के अंदर बतानी है। ऑर्डर पेयर के अंदर आपको इमेज बतानी होगी और प्री इमेज। तो जो फर्स्ट एलिमेंट होता है, अगर आप प्री इमेज की बात करो तो फर्स्ट एलिमेंट हमारी प्री इमेज होगी और सेकंड एलिमेंट हमारा इमेज होगा। यानी यहाँ पे अगर 1 4 की अगर हम बात करें तो ये जो 1 है वो हमारी प्री इमेज और सेकंड 4 है जो इमेज है, ठीक है ना, प्रतिबिंब है, 4 प्रतिबिंब है और 1 पूर्व प्रतिबिंब। क्यों हम कहेंगे कि 4 इमेज ऑफ फर्स्ट, यानी एक का इमेज प्रतिबिंब क्या आया 4 और 1 का प्री इमेज क्या आया, 4 का प्री इमेज क्या आया, प्री इमेज ऑफ 4 की 1 है, ठीक है। तो ये हमारी इमेज और प्री इमेज है। किसी ऑर्डर पेयर में फर्स्ट एलिमेंट प्री इमेज होता है, सेकंड एलिमेंट इमेज, है ना। Domain in a relation set of first element in order pair, किसी ऑर्डर पेयर में जो फर्स्ट एलिमेंट होता है किन्हीं भी ऑर्डर पेयर में, यानी अब ये कार्टेशियन प्रोडक्ट है, मान के चलो इसमें लेते हैं इस रिलेशन R1 में, तो ये ऑर्डर पेयर दिए हुए हैं, इसमें जो फर्स्ट एलिमेंट है 1 1 2 2 2 3 3 3, तो ये इनका जो सेट होगा वो क्या होगा, जैसे R1 relation में हमारा जो डोमेन क्या हो गया, किस संबंध में क्रमित युग्म के प्रथम अवयव का समुच्चय जो होता है, यानी first element in order pair domain कहलाता है। जैसे 1 2 3, क्योंकि रिपीट नहीं करना है, सिर्फ एक बार एक एलिमेंट को लेते हैं हम। सेट में लिखने का तरीका यही है, क्योंकि डेफिनेशन वही चलेगी सेट की, सेट में किस तरीके से लिखते हैं हम, लेकिन ध्यान रहे बस फर्स्ट एलिमेंट उठाना है। तो इन रेंज क्या होगी? Range in a set, set of second element in order pair. Order pair के अंदर जो सेकंड एलिमेंट है, यानी संबंध में क्रमित युग्म के द्वितीय अवयवों का जो समुच्चय होगा। जैसे R1 की समुच्चय की बात करें तो इसमें सेकंड एलिमेंट क्या क्या है, देखिए 4 है, 5 है, 6 है, 4 है, 5 है, 6 है, 4 है, 5 है, 6 है, यानी 4 5 6 हमारे क्या हो जाएंगे, यहाँ पे रेंज हो जाएगी। ठीक है, अब कोडोमेन की बात होती है, सहप्रांत। देखिए कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, जो हमारा रिलेशन दिया हुआ है उसमें ए से बी में रिलेशन की कंडीशन हो सकती है, है ना, लेकिन जो बी सेट होगा कंप्लीटली वो आपका कोडोमेन होगा, सहप्रांत। यानी जिस भी सेट ए से ए में जा रहा है, आर ए से बी में जा रहा है, एन से एन में जा रहा है, एन से क्यू में जा रहा है, किस में भी रिलेशन जाए, आपको जो सेकंड वाला सेट होगा वो पूरा सहप्रांत बताना है, उसे क्या कहेंगे, सहप्रांत या कोडोमेन। ठीक है, और रेंज में और कोडोमेन में अंतर यह है कि कोडोमेन में तो पूरा की पूरा सेट होता है जो सेकंड वाला होता है, लेकिन रेंज में जो रिलेशन के अंदर ऑर्डर पेयर जो बनते हैं, संबंध के अंदर जो क्रमित युग्म बनते हैं, उनमें जो सेकंड अवयव आता है वो हमारी रेंज होती है। ठीक है, उसके बाद सेट बिल्डर फॉर्म। अब समुच्चय निर्माण जैसे ही हमने ये लिख रखी है x y a y greater, ये आपका सेट बिल्डर फॉर्म है। जैसे हम सेट बिल्डर फॉर्म लिखते आए हैं वही ये सारी, ये वाली, ये वाली, ये वाली और ये वाली सारी सेट बिल्डर फॉर्म है। रोस्टर फॉर्म, रोस्टर फॉर्म जिनमें हमने पेयर, इसको इस तरीके से जो पेयर लिख रखे हैं ये सारे हमारे रोस्टर फॉर्म है। ठीक है, उसके बाद आपका ये बात क्लियर होती है। एक टॉपिक और बचता है एरो डायग्राम। क्या बचता है? एरो डायग्राम, है ना। तो देखिए एरो डायग्राम की और बात कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे ध्यान से इनको पॉज करके आप नोट कर लीजिएगा। तो एरो डायग्राम क्या था? कुछ नहीं था, जो हम डायग्राम बना रहे थे वही हमारा एरो डायग्राम है। उसको रिप्रेजेंटेशन का कैसे, एरो डायग्राम क्या है, एरो डायग्राम है ना। देखिए जैसे हमारा, जैसे R1 relation का आपको एरो डायग्राम बनाना है तो R1 relation ये है, ए सेट में क्या थे, 1 2 3 एलिमेंट थे, और बी सेट में आपके क्या थे, 4 5 और 6 थे। तो 1 का 4 से बनाया, 1 का 5 से बनाया, 1 का 6 से बनाया, फिर 2 का 4 से, 2 का 5 से और 2 का 6 से, फिर 3 का 4 से, 3 का 5 से और 3 का 6 से। ये हमारा R1 relation का। अगर R2 का रिलेशन हमें दिखाना है तो देखिए ए सेट ये था और बी सेट ये था, है ना, 1 2 3 4 5 6। तो क्या था R2 में, ध्यान से देखिए 1 4 2 5 3 6, तो 1 4 2 5 और 3 6, जिधर से जिधर जा रहा है। ठीक है, उसके बाद आपको R3 का दिखाना है तो वो क्या होगा, ए सेट ये बी सेट है आपका, तो 1 2 3 4 5 6। तो देखिए बेटा R3 relation क्या है, 1 और 5 और 2 6, तो 1 का 5 से दिखा दिया, 2 का 6 से दिखा दिया, बस ये हमारा एरो डायग्राम है। अगर लास्ट वाला दिखाना है R4 relation तो उसमें 1 2 3, और बी सेट में क्या है आपको 4 5 6। अब यहाँ पे ये तो ये 5 सेट है तो इसमें तो कोई एरो आएगा ही नहीं, तो ये आपका R4 relation का एरो डायग्राम हो गया। ठीक है बेटे, तो ये हमने बातें कल प्रीवियस वीडियो में आपसे डिस्कस करी थी, तो इन चीज़ों को थोड़ा सा माइंड में अच्छे से सेट कर लीजिएगा। हाँ, एक टॉपिक और आता है आपका रिवर इनवर्स, इनवर्स यानी प्रतिलोम है ना, इनवर्स यानी प्रतिलोम। तो प्रतिलोम में आपसे कुछ नहीं है अभी रिलेशन के अंदर प्रतिलोम, सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है। मान के चलिए ये 1 4 2 5 और 3 6, ये हमारा रिलेशन था, R2 order pair था, R2 relation था, इसके ऑर्डर पेयर थे। अब इस R2 का इनवर्स निकालना है, तो इनवर्स R2 inverse कर दोगे, यहाँ पे माइनस ऊपर माइनस लगा दोगे, और इसको कैसे लिख दोगे देखिए 4 1 5 2 और 6 3, यानी आपकी जो रेंज है, सॉरी डोमेन और रेंज। अभी देखिए डोमेन फर्स्ट एलिमेंट था और रेंज सेकंड एलिमेंट था, तो डोमेन है वो किस में चेंज हो जाएगी, डोमेन तो रेंज में चेंज हो जाएगी, रेंज डोमेन में, रिवर्स करना है। अब R2 inverse के अंदर आपका क्या हो गया, 4 डोमेन हो गई, 5 डोमेन हो गई, 6, यानी जो रेंज है वो तो डोमेन हो जाएगी, डोमेन है वो रेंज हो जाएगी, ये आपका इनवर्स होता है। ठीक है, तो ये आपकी बात हमारी यहाँ तक क्लियर होती है। इसके बाद इसमें एक चीज़ और बचती है, types of total relation in a order pair, है ना, टोटल रिलेशन। तो टोटल नंबर ऑफ रिलेशन कैसे निकालने हैं, तो इसकी बात करते हैं। तो देखिए टोटल नंबर ऑफ रिलेशन की आपको अभी इन सब चीज़ों को आप वीडियो पॉज करके और नोट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद टोटल नंबर ऑफ रिलेशन की बात करते हैं। टोटल नंबर ऑफ रिलेशन यानी संबंध की कुल संख्या, संबंध की कुल संख्या कैसे ज्ञात करेंगे, है ना, कितने संबंध बनेंगे उसमें, ये है ना। तो देखिए कुछ नहीं है, देखिए अगर हमारे पास ए सेट है, उसमें नंबर ऑफ ए सेट क्या है आपके पास, पी है, और नंबर ऑफ बी सेट है आपके पास क्या है, क्यू है। यानी मान के चलो ए में आपके पास पी एलिमेंट है और बी में क्यू एलिमेंट है, ठीक है, है ना। अब यहाँ पे 3 है तो 3 इसके एग्जांपल लेंगे अभी। तो आपका जो total number of A cross B आपका क्या होगा, 2 की पावर PQ।
ठीक है, ये हमारा टोटल रिलेशन हो जाएगा दो सेटों के अंदर। अब वो रिलेशन में जिस हिसाब से दिया होगा, अगर इस रिलेशन की बात करेगा तो इसके हिसाब से जिसके भी जो एलिमेंट होंगे उन्हीं के हिसाब से हमारा टोटल नंबर ऑफ रिलेशन बन सकते हैं। तो ये जो PQ है ये कोई डिफरेंट नहीं है, हमने जो सेट के अंदर पढ़ा था वो क्या पढ़ा था, 2 की पावर m। तो ये m, वहाँ पे m तो क्या था, टोटल एलिमेंट थे उस सेट में, है ना। यहाँ पे ये p और q इस ऑर्डर पेयर में टोटल एलिमेंट है या नहीं है, तो p into Q, ठीक है ना। तो मान के चलो आपके पास इस सेट में 3 और इसमें 4 है, ठीक है, तो इसमें टोटल कार्टेशियन प्रोडक्ट के एलिमेंट कितने आएंगे, 3 इंटू 3 यानी 9 आएंगे कि नहीं आएंगे, देख लो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो 9 आए। तो ये PQ आपका क्या हो गया, P into Q तो हुआ, यानी PQ हमने कहा क्या कह दिया 9, तो इसमें टोटल रिलेशन क्या आ जाएंगे 2 की पावर 9, ठीक है। तो ये हमारे टोटल नंबर ऑफ रिलेशन होते हैं। तो pause the video, note it down. हाँ, तो हमारा बेटिया देखिए एग्जाम्पल नंबर 7 है, कह रहा है कि ए सेट दिया हुआ है आपको 1 2 3 4 5 6, और कह रहा है कि इसमें एक रिलेशन है, वो रिलेशन क्या है, एक्स वाई है, और वाई क्या है, एक्स प्लस 1 है, वाई क्या है, एक्स प्लस 1 है। और ये कह रहा है कि ये जो संबंध है, जो ये रिलेशन है, वो ए टू ए में परिभाषित है। तो ए से ए में परिभाषित का मतलब हमने क्या लिखा रिलेशन को, हमने बताया था आर कॉलन ए से ए में परिभाषित है। ए सेट क्या है यहाँ पे ए, और बी सेट क्या है यहाँ पे ए, ठीक है। तो यहाँ से ध्यान से देखिए, अब जब ए से ए में परिभाषित है तो हम एक यहाँ पे जो ए रिलेशन है इसका मतलब ये एक्स किससे रिलेटेड होगा, ए से, और वाई भी किससे रिलेटेड होगा, ए से, ठीक है, दोनों ए से ही रिलेटेड होंगे। तो एरो डायग्राम से इसको दिखाना है तीर निशान द्वारा। तो हमने कहा कि ये हमारा ए सेट है, ये हमारा बी सेट है, यानी ए ई, इसे हम कहेंगे एक्स और इसे हम कहेंगे वाई। क्लियर। अब क्या होगा यहाँ पे 1 2 3 4 5 और 6 सारे ही नंबर आएंगे सेट इसमें तो, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना एरो डायग्राम में अभी थोड़ी देर पहले। तो ये सारी चीज़ें इसी तरीके से आएंगे ए सेट में, ए सेट में। अब देखिए क्या कह रहा है रिलेशन, देखिए y is equal to x plus 1, y is equal to x plus 1, मतलब x आप कहाँ से रखोगे, ए सेट से, तो 1 रखा तो क्या आया, 2 आया, 2 रखा तो 3 आया, 3 रखा तो 4 आया, 4 रखा तो 5 आया, और 5 रखा तो 6 आया। ये आपका एरो डायग्राम हो गया, क्योंकि इसमें अब आप 6 रखोगे तो 7, 7 तो ये सेट में है ही नहीं, इसका मतलब आप 6 लेफ्ट कर दोगे। अब सेकंड पार्ट है इसी का, ये तो फर्स्ट पार्ट हो गया, इसी का सेकंड पार्ट आपसे कह रहा है कि इसका आपको डोमेन बताना है, यानी प्रांत बताना है, है ना। डोमेन मीन्स प्रांत, हिंदी मीडियम वाले भी ध्यान रखें, इनको डोमेन और रेंज को डोमेन के नाम से ही ध्यान रखें, है ना, क्योंकि चीज़ें आपको ये इंग्लिश में यूज करनी पड़ेंगी। तो देखिए डोमेन, डोमेन यानी प्रांत, तो यहाँ से प्रांत क्या आ जाएगा, हमने कह दिया इस रिलेशन का प्रांत जो होगा वो क्या होगा, या आप डोमेन कह दो यहाँ पे, तो वो होगा क्या होगा। देखिए यहाँ पे हमने कौन कौन से एलिमेंट, हमने कहा ना सेट ए के ऑर्डर पेयर के फर्स्ट एलिमेंट हमारे क्या होते हैं, डोमेन होते हैं। तो ऑर्डर्ड पेयर जब बनेगा 1 का 2 से, 2 का 3 से, 3 का 4 से, 4 का 5 से, 5 का 6 से, तो फर्स्ट एलिमेंट ये 1 to 5 number होंगे कि नहीं होंगे? 1 to 5 होंगे। तो 1 2 3 4 5, ये हमारी क्या हो गई, डोमेन हो गई। क्लियर। इसी में आपको रेंज निकालना है, यानी परिसर निकालना है बेटे हो। तो परिसर क्या होगा, देखो ध्यान से, परिसर भी आपका क्या होगा, देखिए क्या क्या कौन कौन से एलिमेंट आ रहे हैं परिसर में। परिसर ये आएंगे सेकंड एलिमेंट, तो 2 3 4 5 6, तो परिसर आ गया आपका 2 आएगा, 4 आएगा, 5 आएगा, 6 है, 2 4 5 और 2 3, 3 रह गया ना, 2 3 4 5 एंड 6, क्योंकि सेकंड एलिमेंट यही होंगे। अब कह रहा है कोडोमेन, है ना, कोडोमेन क्या हो गया, यानी सहप्रांत। कोडोमेन क्या है, सहप्रांत आपका। तो सहप्रांत मैंने क्या कहा था, किसी भी रिलेशन में जो सेकंड सेट होता है, सेकंड समुच्चय होता है, वही हमारा सहप्रांत होता है। अब इस रिलेशन में सेकंड क्या है, यही है, इसमें क्या क्या है, 1 2 6 नंबर, तो इसको पूरा लिख दो आप, क्या होगा 1 2 3 4 5 6, और इसको आप ए सेट भी लिख सकते हो, क्योंकि ए से ए में रिलेशन तो सेकंड सेट ए ही है, तो आप ए सेट भी लिख सकते हो। तो समझ में आया आपको रेंजर कोडोमेन का डिफरेंस, ठीक है। तो आपका ये एग्जाम्पल नंबर 7 कंप्लीट होता है। Pause the video, note it down. हाँ तो बेटा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि आपको जो एक डायग्राम, वेन डायग्राम दिया हुआ है, एक एरो डायग्राम दिया हुआ है तीर का निशान वाला, और इसको आपको दिखाना है, इसको आपको जो दिया हुआ है इसी से आपको रोस्टर फॉर्म और समुच्चय निर्माण विधि यानी सेट बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म दोनों लिखनी है। तो देखिए इस सेट, और इसने इस तरीके से यहाँ पे इस ऊपर की तरफ P से Q में ये लगाया हुआ, इसका मतलब ये कोई रिलेशन आपको दिया हुआ है, ये कोई रिलेशन आपको दिया हुआ है और P से Q की तरफ जा रहा है, ये हुआ इसका मतलब, यानी रिलेशन P से Q में जा रहा है। इस एरो डायग्राम का मतलब क्या है कि कोई रिलेशन है वो P से Q में जा रहा है। तो क्या हुआ, इसने कहा है कि 9 है वो 3 पे है और -3 पे। इसका मतलब ये है, अगर इस रिलेशन को हम सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेंगे तो कुछ ऐसे लिखेंगे कि आर जो रिलेशन है वो हमारा क्या है, XY है, ठीक है, XY है। अब क्या रिश्ता नजर आ रहा है, देखिए -3 पे 9 और 3 पे 9, यानी क्या हुआ है, ये x जो है वो y का स्क्वायर है, है या नहीं है? तो x क्या है, स्क्वायर ऑफ y। देख लीजिए ध्यान से, y कहां से आएगा, अब इसको डिफाइन करिए, for all x belongs to P and y belongs to Q। तो Q set को देखिए, जब आप 3 रखोगे तो 9 आएगा, और -3 रखोगे तब भी 9 आएगा। सेम थिंग, जब आप -2 रखोगे तो 4 आएगा, 2 रखोगे तो 4 आएगा, और जब आप -5 रखोगे तो 25, और जब 5 रखोगे तो भी 25। तो ये हो गया आपका सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है। उसके बाद सेकंड पोर्शन उसने क्या कहा है, सेकंड पोर्शन कहा है कि इसको रोस्टर फॉर्म में लिखना है। अब रोस्टर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, देखिए भाई तालिकाबद्ध में भाई हमने x लिखा 9, तो 9 का रिलेशन क्या आएगा, x y के तरीके से लिख रखा है। 9 के साथ किसके आएगा, 3 के साथ आएगा, और 9 किसके साथ आएगा, -3 के साथ आ जाएगा। सेम थिंग आपको क्या आएगा, 4 आएगा, वो 2 के साथ आएगा और 4 4 -2 के साथ आएगा। फिर 25 किसके साथ आएगा आपका, -5 के साथ, और 25 आपका 5 के साथ आ जाएगा। ये आपका रोस्टर फॉर्म। अब यहाँ से आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर सकता है कि भाई आप इसकी डोमेन बताइए, तो डोमेन क्या हो जाएगी, 9 है, 4 है, 25 है सर, ठीक है। रेंज क्या हो जाएगी, 3 है, -3 है, 2 है, -2 है, -5 है और 5 है। अब कोडोमेन पूछे तो कोडोमेन में सारा के सारा क्यू सेट आ जाएगा, ठीक है। तो question number example number 8 complete होता है। Pause the video, note it down. हाँ तो बेटे हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है एग्जाम्पल नंबर 9। कह रहा है कि ए सेट है आपका 1 2, बी सेट है 3 4, और कह रहा है कि कोई रिलेशन ए से बी में जा रहा है, ए से बी में है, तो आप में नंबर ऑफ टोटल रिलेशन बताना है, टोटल नंबर ऑफ रिलेशन। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको कि 2 की पावर पी क्यू आएगा। पी क्यू क्या है यहाँ पे, नंबर ऑफ पी क्या है 2, सॉरी ए, और नंबर ऑफ बी क्या है 2। तो ये पी के नंबर, ये क्यू के नंबर कितने हो गए टोटल, 2 की पावर 4, 2 इंटू 2 4, और कितने हो गए बेटे हो यहाँ से 16 रिलेशन। तो ये नंबर ऑफ टोटल रिलेशन आप लिख दोगे कि ये आएंगे, इसमें टोटल रिलेशन आएंगे, टोटल रिलेशन, टोटल संबंध, कुल संबंध है ना, टोटल रिलेशन है ये। देखिए एक चीज़ और है हल्की सी जो कंफ्यूज बाद में आप कहेंगे सर आपने ये नहीं बताया था। कई बार आपको ऐसा आ सकता है कि ARB लिखा, ऐसा कहीं नजर आए, तो इसका मतलब है जो आप पढ़ रहे हो कि रिलेशन है ए से बी में, तो इसको भी आप क्या पढ़ोगे कि रिलेशन है वो ए से बी में है, यानी आप इसका मतलब भी यही है ए से बी, ये दोनों एक ही बात है, तो कभी कंफ्यूज ना होना, ठीक है। तो इस तरीके से बेटे हो आपके एक्सरसाइज 2.2 में आपका जो इंट्रोडक्शन प्लस एग्जाम्पल्स आपके कंप्लीट होते हैं। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 2.2 हिंट्स एंड सॉल्यूशन पे। तो pause the video, note it down. Thank you.